सुबह का वक्त था, सब पक्षी खाने की तलाश में निकले हुए थे और कोई तो ठंडी हवा में मगन था। दूसरी तरफ नीलो रानी सुबह सुबह ही बेचारे गरीब कौवे पर भड़क रही थी।
कालू कौवे, मैंने तुम्हें कहा था कि मेरे लिए ताज़े फल लेके आना पास के जंगल से। तुम्हें मेरी किसी बात का असर नहीं होता क्या?
नीलो रानी, तुम अच्छी तरह से जानती हो मैं वहाँ कैसे जाऊँ। उस जंगल में आत्मा रहती है, वो किसी को जिंदा नहीं छोड़ती। मेरे तो छोटे से बच्चे हैं, मेरे अलावा उनका कोई नहीं है। मुझे कुछ हो गया तो वो क्या करेंगे?
हाँ नीली रानी बहन, कालू कौवा ठीक कह रहा है। उस जंगल में जाना किसी खतरे से खाली नहीं है। इसकी जान को खतरा हो सकता है। हमें इसे वहाँ नहीं भेजना चाहिए।
तुम चुप रहो चुटकी, तुम्हें मेरे काम में बोलने की ज़रूरत नहीं है। मेरे लिए तो फल लाएगा तो ये कालू कौवा ही लाएगा वहाँ से। जाओ लेके आओ मेरे लिए अभी।
कालू कौवा वहाँ से बेचारा रोता हुए उड़ जाता है और उसके लिए फल लेने चले जाता है। कालू कौवा जब घने जंगल में पहुंचता है तो वहाँ पे एक उसे खूबसूरत चिड़िया मिलती है।
अरे छोटी चिड़िया, तुम यहाँ क्या कर रही हो? यह जंगल तो बहुत खतरनाक है, यहाँ पे आत्मा रहती है, तुम्हें डर नहीं लगता क्या?
अरे नहीं कालू भैया, ये तो आपको किसी ने गलत खबर दी है। मैं तो इसी जंगल में रहती हूँ, आप यहाँ क्या करने आए हो?
छोटी चिड़िया, मैं तो नीली रानी के लिए फल लेने आया हूँ, उसने तो मेरी नाक में दम कर रखा है।
कालू भैया, डरने की कोई बात नहीं, चलो मैं आपके साथ चलती हूँ फल वाले दरख्त के पास, आप तोड़ लेना वहाँ से।
फिर वो दोनों वहाँ से उड़ते हुए दूसरे जंगल में जाते हैं फलों वाले पेड़ के पास। जब वो वहाँ पहुँचती है तो वो कालू कौवे से कहती है,
कालू कौवे आप फल तोड़ लो, लेकिन आपको उससे पहले इस दरख्त पर लगी हुई तस्वीर को गिराना होगा।
लेकिन क्यों छोटी चिड़िया, ये तस्वीर तो तुम खुद भी उतार सकती हो, मुझे ही क्यों कह रही हो? इसमें ऐसा क्या है?
कालू भैया, मैं ये तस्वीर अपनी मामा को दिखाने लेके जा रही थी और ये मुझसे गिर गई, इसमें अटक गई, इसलिए नहीं निकल रही।
कालू कौवा चोंच से तस्वीर को नीचे गिराता है। जैसे तस्वीर नीचे गिरती है चिड़िया गायब हो जाती है और वो डर जाता है, ये क्या हुआ है।
अरे छोटी चिड़िया, ये क्या? मुझे मत मारना, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, उनके पास मेरे सिवा कोई नहीं है।
कालू भैया, मैं आपको कुछ नहीं कहूंगी। ये तस्वीर यहाँ पे बहुत सालों से लटकी हुई, मैं इसमें कैद थी, तुमने मुझे आजाद किया, इसलिए मैं तुम्हें इनाम में कुछ दूंगी।
छोटी चिड़िया कालू कौवे को इनाम में अंगूठी दे के गायब हो जाती है। वो उसे कहती है कि इसका गलत इस्तेमाल नहीं करना, तुम जो चाहो वो पा सकते हो। अब कालू कौवा बहुत खुश हो जाता है।
अरे बाबा, मेरी तो लॉटरी लगी, अब तो मैं खूब मजे से रहूंगा।
कालू कौवा वहाँ से फल लिए बगैर ही चला जाता है।
बच्चों कैसी लगी स्टोरी कमेंट में बताएं और नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए भी कमेंट करें।
दूर जंगल में टोनी चिड़िया और उसकी एक बहन नीली रहती थी। टोनी के पास बच्चे नहीं थे। नीली के पास एक बेटी थी जो कि बहुत प्यारी थी। वो दोनों उसे बहुत प्यार करती थी। नीली अपनी बहन से मिलने आती है। टोनी बहन कैसी हो आप? मैं चिंकी को लाई हूँ आपसे मिलने। आपका दिल कर रहा था ना, इसलिए मैं उसे साथ लाई हूँ।
नीली बहन मैं ठीक हूँ, आओ आप दोनों अंदर आओ। मुझे बहुत खुशी हुई तुम लोग मुझसे मिलने आए। मेरा चिंकी बेटा आज क्या खाएगा? मैं उसकी पसंद की चीजें बनाऊंगी। मौसी जी, आप मेरे लिए खीर बना दें, मैं वो खाऊंगी, मुझे बहुत पसंद है।
टोनी चिंकी के लिए खीर बनाती है। वो बहुत मज़े से खीर खाने के बाद जंगल में खेलने के लिए चली जाती है। चिंकी बहुत मस्ती के साथ जंगल में खेल रही होती है तितलियों के साथ। कभी वो उनको पकड़ती तो कभी उनके पीछे भागती और कभी छुप जाती। तभी उसे पास एक उल्लू बैठा नजर आया जो उसे मुसलसल देख रहा था और वो उससे पूछती है, उसके पास जाती है और कहती है,
अरे उल्लू भैया, आपको क्या हुआ? आप यहाँ क्यों अकेले बैठे हैं? आप मुझे ऐसे क्यों देख रहे हो? आप मेरे साथ खेलने आओ। आप अकेले क्यों बैठे हो?
मैं अकेला यहाँ इसलिए बैठा हूँ, मेरे मम्मी पापा नहीं है, इसलिए मैं यहाँ पे अकेला रहता हूँ। मेरा इस दुनिया में कोई भी नहीं है।
उल्लू की बातें सुन के चिंकी को बहुत दुख होता है और चिंकी उसे कहती है,
उल्लू भैया, क्या आप मेरे साथ मेरे घर चलोगे?
हाँ हाँ क्यों नहीं, मैं तो वैसे भी यहाँ अकेला हूँ, तुम्हारे साथ ही चलता हूँ मैं।
वो दोनों वहाँ से उड़ते हुए अपने घर की तरफ जाते हैं। जब चिंकी घर जाती है तो उसकी मम्मा बातें कर रहे होते हैं।
अरे चिंकी बेटा, ये कौन है तुम्हारे साथ और कहाँ से लाई हो इसे तुम?
मौसी जी, ये मैं जिस जंगल में खेलती हूँ वहीं रहता है। ये बिल्कुल अकेला है, इसके मामा पापा नहीं है, इसलिए मैं इसे साथ लेके आई हूँ।
अच्छा बेटा, कोई बात नहीं, तुम हमारे साथ रह सकते हो, तुम्हें यहाँ कोई परेशानी नहीं है।
सोनी चिड़िया अब बहुत खुश थी और वो उसका नाम गोलू रखती है। उसे अब एक बच्चा भी मिल गया था जिसके साथ वो खुश रहती थी, उसे कोई परेशानी नहीं थी।